जिलंदर जिमनी चौन दे विच आमादमी पार्टी दी वड़ी जत्ते मुख मंतरी पगवांत मान दा पहला ब्यान सामने आए मुख मंतरी मानने किया कि जिलंदर जत्तों ए साबित हो गया है कि लोका ने आमादमी पार्टी दे कमाते मोर लाई है साड़ी चौदा महीन्या दी सरकार दोरां लए फैसले लोकानो पसांदा आएने ते उनना ने जलंदर लोकसबा सीट ते वी सानु सेवा करन्दा मौका बक्चे आए जलंदर लोकसबा में जो बाईलेक्षन हुआ उसमें जो नतीजे आज आए वो आमादमी पार्टी के कामों पर लगबग चौदा महीने अभी हुए नहीं है सोला मार्च को हमने ओध ली थी सोला मही को चौदा महीने होंगे तो लगबग चौदा महीने पुरानी सरकार के कामों पर पॉजिटिव मोहर लगाना बहुत बड़ी बात है जैसा के हमारी पार्टी के सुप्रीमों अर्विन केजरिवाल जी ने कहा कि हम धर्म की जातपात क की राजनीती नहीं करते हम मौहला क्लिक गिना रहे थे जो आमादमी क्लिक हमने पंजाब में बनाये है पांसओ असी हम वहाँ स्कूल फ एमिनेंस की बात कर रहे थे स्कूलों के नाम पर वोड मांग रहे थे हम वहाँ पर बिजली का बेल जीरो जो आया इसको आगे कैसे लि रहेगा उसके लिए बिजली जो हमारा PSPCL है उसका बजट हमने जो पे कर दिया उस पे बोर्ट मांग रहे थे हम इंफरसक्टर से जो है उसके नाम पर बोर्ट मांग रहे थे हम पारियों से बात कर रहे थे किसानों से बात कर रहे थे मजदूरों से बात कर रहे थे हर एक की भ जब 28 सीटें आई थी फिर उसके बाद 67 आई उसके 63 आई तो अर्विन केरिवाज जी ने जो काफिला शुरू किया था रामलीला ग्राउंड से वो आज एक नेशनल पार्टी के रूप में बहुत बड़ा बन गया है 92 MLA हमारे पंजाब की विधान सवा में 63 MLA हमारे दिल्ली की विधान सवा में 5 MLA हमारे गुजरात की विधान सवा में 2 MLA हमारे गोवा की विधान सवा में 10 MP हमारे राजय सवा में और आज के बाद 1 MP हमारा लोग सवा में है तो नेशनल पार्टी बनने के बाद कोई ऐसी सभिधानिक संस्था नहीं है जिसमें हमारा योगदान जाज हमारा हिस्सा ना हो इस सभ आमारी पार्टी की टीम जो बलेंटियर जो अपने जेब से खर्चा करके घर से निकलते हैं और निकल के काफले के रूब में एक बड़ा रोड शो बना देते हैं तो ये उनकी जीत है तो जब बानमे सीच जीत कर मुख्यमंत्री का मुझे दायत्तुब दिया था अर्विंद केजरिवाल जी ने मुझे पर भरोसा किया था तब भी मैंने यहीं कहा था कि जीतने के बाद हमने को हैंकार नहीं करना है अभी तो हमारी जम्मेदारी बड़ी है और ज़्यादा मेनस से काम करना है अब जलंदर वालों ने इतना मान समान किया जलंदर वालों ने इतना ब्रोसा किया उमीद और आस जगी है तो हमको और जम्मेदारी से काम करना होगा जलंदर को कैसे चमकाना है और हमारे पंजाब के शहरों को कैसे हमने चमका के पूरे देश में हमारे स्टेट को नंबर बनाना है ये हमारा अगला मकसद है रंगला पंजाब कलरफुल पंजाब जो हमारा टीचा है उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं आज जब जीत हुई मेरा होसल बहुत बढ़ गया क्योंकि हम लोग जब जाते थे अर्विन जी रोडशो में जाते हैं हम यही लोगों को कहते थे कि 11 महीने की एलेक्षन है अगले साल इन दिनों में फिर कोड लगा होगा 2024 की एलेक्षन हो चल रही होगी बलके मार्च में ही लग जाता है मार्च के एंड में तो 10-11 महीने हमारे MP को मिले हैं लेकिन 10-11 महीने में ही हम इतना काम करेंगे कि अगली बार हमको हाथ जोड कर वोट ना मांगने पड़े हैं अगली बार हमारे काम और कामों के अधार पर जितना हमें समय मिला पार्लियमेंट में जलंदर की वाज पंजाब की वाज बनके उमीद है और आज लगबग साथ हजार मतों से जीतना और बाकी सभी कठे थे जे बीजेपी अकालीदल बीएसपी कॉंग्रेस ये सब कठे थे इनकी PC लग-लग होती थी बस एक गंटा PC में गैप होता था content से में होता था एक दूसरे को देते थे के ये अब तुम ले जाओ ये गालिया मैंने दिया ये अब तीन बजे देते ना वो ही गालिया चार बजे वो देते थे तो ये कठे मिलके लड़े तो लिकिन लोगों ने इन सबको नकार दिया और लोगों ने आमादवी पार्टी की जो सरकार है उसके वर्क कल्चर पर उसके इमानदारी के जो फत्वा है भी इमानदारी का फत्वा हमें दिया है जलंदर के लगबग साड़े आठ लाग से जादा लोगों ने बोट किया और हम उनकी आसों उमीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे मुख मंदरी पक्वांत मार ने किया है कि असी तरमादे ना ते वोटा नहीं मंगया सान सगों मुद्यादी स्यासत कीती है जलंदर चोन पर चार दोरान असी किसाना मज़दूरा वपारियाना गालबात करते रहे ते उना दिया समस्यावा सुनिया ते हाल करना परोसा देता क्योंकि असी पहला की ते वादया ते खरे उतरें इस करके जलंदर दे वोटरा ने साड़े ते परोसा जुताया ते सानू बड़ी जिमेवारी सौंपी है जलंदर तो बिर रपोर्ट NC7 News